हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel think different by Shivam में। आज हम बात करेंगे जो यूपी board का रिजल्ट आया है टेंथ और ट्वेल्थ का 25 अप्रैल को, तो उसके बारे में बात करेंगे कि जिन बच्चों के नंबर कम रह गए हैं या जिनको दोबारा से पेपर देना है वो क्या कर सकते हो, कितनी परसेंटेज पे आप सेफ हैं आगे के एग्जाम्स के लिए, या जो भी आप फ्यूचर में कोई एग्जामिनेशन फॉर्म भरोगे तो वहाँ पे कितना लगभग लगभग सेफ है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टेंथ की, फिर ट्वेल्थ की। तो इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि मैं लास्ट में कुछ चीज़ें आपको ऐसे बताऊंगा जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। तो complete video अच्छे से देखना, वरना वीडियो अभी मत देखना। तो अब स्टार्ट करते हैं class 10th से। तो जो class 10th के अंदर थे, कक्षा 10 के विद्यार्थी थे, जो बच्चे इलेवेंथ में आ चुके हैं या नहीं आए हैं, वहाँ पे छः सब्जेक्ट्स आपके पास होते हैं। छः सब्जेक्ट में छः विषयों में जो बच्चा चार सब्जेक्ट में पूरा कंप्लीट पास था वो दो में फेल है, ठीक है। तो एक सब्जेक्ट तो गवर्नमेंट की तरफ से आप चाहे जीरो नंबर हो तब भी आप पास हो जाते हैं। तो दो सब्जेक्ट में अगर वो फेल है तो एक सब्जेक्ट में अपना compartment भर सकता है। बहुत अच्छे से सुनना, मैं क्या बता रहा हूँ। टेंथ क्लास में अगर आप चार सब्जेक्ट में कंप्लीट पास हैं और दो सब्जेक्ट में आप फेल हो गए तो एक सब्जेक्ट तो गवर्नमेंट की तरफ से आपको छूट मिलती है और एक सब्जेक्ट का आप compartment भर सकते हैं जो कि लगभग जून में हो सकता है। अभी उसकी डेट नहीं आई है, जैसे ही डेट आएगी तो हम उसको आपको बता देंगे। अगर कोई भी बच्चा पांच सब्जेक्ट में पास है और एक सब्जेक्ट में फेल है तो वो वैसे भी पास है, तो वो अगर compartment वो अगर नहीं भी भरता है उसको इम्प्रूवमेंट भरना है क्योंकि वो पास हो चुका है बच्चा। तो छः सब्जेक्ट में जो पाँच में पास है, एक में चाहे उसके जीरो भी हैं तब भी वो पास है, तो वो बच्चा भरेगा इम्प्रूवमेंट। और जो बच्चा चार सब्जेक्ट में पास है, दो सब्जेक्ट में फेल है, उन दो में से किसी एक सब्जेक्ट में आपका compartment भरेगा। तो compartment और इम्प्रूवमेंट समझ में आ गया। ये टेंथ क्लास के लिए इम्प्रूवमेंट होगा, ट्वेल्थ क्लास के लिए इम्प्रूवमेंट नहीं होगा, वहाँ पे compartment होगा। तो दोबारा से मैं बता रहा हूँ, टेंथ क्लास में जो चार सब्जेक्ट में बिल्कुल अच्छे से पास हो गया वो किन्हीं दो में से एक सब्जेक्ट में compartment भर सकता है और उसके बाद वो पास हो जाएगा। अगर वो पांच सब्जेक्ट में पास है, एक में फेल है तो वो वैसे भी पास है, तो वो इम्प्रूवमेंट भरेगा एक सब्जेक्ट के लिए। ट्वेल्थ क्लास की बात करते हैं। ट्वेल्थ क्लास में पांच सब्जेक्ट होते हैं, तो पांच सब्जेक्ट में जो चार सब्जेक्ट में पास है और किसी एक सब्जेक्ट में वो फेल है तो वो वहाँ पे compartment भर सकता है। यहाँ पे इम्प्रूवमेंट का कोई भी चक्कर नहीं है, आप इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि आप पास हो चुके हैं और आप दोबारा से पेपर दे के अगली क्लास में जा सकते, मतलब कि एक पेपर दोबारा से दे सकते हैं। अगर आप पास हैं तो आप ट्वेल्थ में compartment इंप्रूवमेंट आपके लिए नहीं है। आपके लिए क्या है वो भी बताएंगे। तो इसमें अब आपका मुझे नहीं लगता है कोई भी क्वेश्चन रहना चाहिए कि कौन compartment या इंप्रूवमेंट भर सकता है। ट्वेल्थ क्लास में जो एक सब्जेक्ट में फेल है और टेंथ क्लास में जो दो सब्जेक्ट में फेल है, भरा एक में ही जाएगा। थोड़ा नाम मैंने आपको कन्फ्यूजन कंप्लीट कर दिया है कि कौन सा compartment है कौन सा इंप्रूवमेंट है। लगभग ढाई सौ से तीन सौ रुपये की फीस होती है। स्कूल में जाके आप फॉर्म वगैरह जमा करोगे तो हो जाएगा। स्कूल में जाना आपने, वहाँ पे पूछ लेना, पता लग जाएगा आपको। उसके बाद बात करते हैं कि अगर आप पास हो चुके हैं और आपका किसी एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में आपको ऐसा लगता है कि आपका पेपर बहुत अच्छा गया था, लेकिन जो रिजल्ट आया उसमें जो नंबर आए हैं वो आपके उतने नहीं आए जितने आपके आने चाहिए थे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको स्क्रूटनी का फॉर्म होता है, सन्नी परीक्षा इसको हिंदी में बोला जाता है, वो आपको भरना होगा और एक सब्जेक्ट के लिए वो पाँच सौ रुपये लिया जाता है। ठीक है, क्या करेंगे आप, स्क्रूटनी का फॉर्म भरेंगे और उसकी डेट जो है वो पंद्रह या उन्नीस मई लास्ट डेट है, कंफर्म में अभी पूरा याद नहीं है, या तो पंद्रह मई है या फिर उन्नीस मई है, मतलब आप भर दीजिए लगभग मिड मई से पहले पहले आप भर दीजिए, अभी अगले दो चार पाँच दिन में। वो कैसे कैसे भरते हैं वो भी बताऊंगा मैं। तो यहाँ पे क्या है, जिसको लगता हो कि उसके नंबर कम हैं उतने आने चाहिए थे, ऐसा नहीं कि एक दो नंबर का डिफरेंस आ रहा है। सपोज करो आप पचास नंबर का पेपर दे के गए थे, आपका सत्तर मार्क्स का था, सेवेंटी का था, हंड्रेड का था, आपको लग रहा है कि लगभग दस या बीस नंबर का डिफरेंस है, और अच्छे से जिस टीचर से आप पढ़े होंगे उनसे आप एक बार डिस्कस कर लेना, तो उसके बाद आप उसका सन्नी परीक्षा भर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान देना है कि जो आपका लिखित परीक्षा है उसके लिए पाँच सौ अलग लगेगा और जो आपका प्रयोगात्मक परीक्षा है उसके लिए पाँच सौ रुपये अलग लगेगा। एक सब्जेक्ट के लिए पाँच सौ रुपये लगेगा। अगर लिखित और प्रयोगात्मक दोनों में करोगे तो पाँच सौ प्लस पाँच सौ, हज़ार रुपये लगेंगे, इस तरीके से है। तो सन्नी परीक्षा में क्या होगा, आपकी कॉपी दोबारा से चेक होगी, उसमें देखा जाएगा कि कहीं पे ऐसा तो नहीं है कि किसी क्वेश्चंस को आपको नंबर नहीं दिए गए हैं या आपके नंबर जो है वो जोड़ने में गलत कर दिया गया है। कभी-कभी हो जाता है ऐसा भी कि किसी बच्चे के लिए कि नंबर ज़्यादा तो उसके नंबर कम आए। तो दोस्तों ध्यान रखनी है। तो सन्नी परीक्षा मेरे अकॉर्डिंग जो भी बच्चे को ऐसा लगता है कि उसके नंबर कम है वो ज़रूर करें, बहुत ही हेल्प भी मिल सकती है। ऐसा कोई हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं कि आपके नंबर बढ़ेंगे, लेकिन अगर आपको लगता है तो आप ज़रूर करें। अब बात करते हैं कि स्क्रूटनी या सन्नी परीक्षा का जो फॉर्म है उसको आप कैसे भरेंगे। तो उसके लिए हमने कंप्लीट एक एक चीज़, एक एक स्टेप आपको भर के दिखाया हुआ है। पेपर कैसे आपको भरना है, कैसे फॉर्म भरना है, कैसे चालान फॉर्म भरना है, कहाँ पे वो जमा करना है, क्या क्या चीज़ें उसके लिए लिखी जाएंगी, वो सारी की सारी वीडियोज़ हम पहले से ही बना चुके हैं। उसमें कोई भी अभी हमको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिला है। तो वो कैसे कैसे करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल रहा होगा, देखने को मिल रहा है ऊपर की साइड में, या फिर आप डायरेक्ट हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि scrutiny form kaise bharen, इस नाम से प्लेलिस्ट में बना दूंगा और वो आप जरूर देखें, उनकी सारी वीडियोस देखें एक एक तर करके अच्छे से। और वो वीडियोस देखने के बाद अगर आपको कोई भी कमेंट करना है या आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है या आपकी कोई भी क्वेरी है या क्वेश्चन है तो आप हमें लिख सकते हैं। मैं वही चीज़ दोबारा से बताऊं, उसका कोई औचित्य नहीं होता है। तो पहले से ही हमने scrutiny form kaise bhara जाता है, क्या क्या है, सब चीज़ डिटेल में बताई हुई है। दो तीन वीडियोज़ पहले से बनी हुई है, वो हम प्लेलिस्ट आपको ऊपर आई बटन में, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के बिल्कुल लास्ट में आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ में प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएगी। तो हमने सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दी। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और मैं ये चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करें। इसके साथ साथ अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब बात करते हैं लास्ट में कि कितने नंबर्स चाहिए होते हैं। इसके लिए भी हमने एक complete video बनाई हुई है, उसका लिंक भी आपको लास्ट में देखने को मिल जाएगा।
और किस एग्जाम्स के लिए कितनी परसेंटेज चाहिए होती है वो हमने उसमें बताई हुई है। मोस्टली एग्जाम्स के लिए 60% अगर आपके हैं तो आप लगभग लगभग सभी पेपर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। कहीं कहीं पे 55% भी है, कहीं पे 50% भी होता है, कहीं 45% भी होता है एससी ओबीसी वगैरह वगैरह के लिए। तो अगर आपके 60% मार्क्स हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको कभी भी कोई फॉर्म में आपको दिक्कत आ सकती है। हाँ, जो आपका एयरफोर्स का एग्जाम्स होता है वहाँ पे पीसीएम में वो 60% मांगते हैं, इस तरीके से कहीं कहीं पे आ सकता है। तो आप अपना देख लीजिए, अगर आपके 60% ओवरऑल भी हैं प्रैक्टिकल को छोड़ के और पीसीएम में भी आपके 60% हैं तो मोस्टली फॉर्म आप भर सकते हैं। इससे कम पे 55 पे भी भर, भरे जा सकते हैं। लेकिन अगर आप 60 क्रॉस कर रखे हैं आपने और मोस्टली बच्चों के आ ही जाते हैं इतने परसेंटेज, तो उनको कोई भी घबराने की जरूरत नहीं है। वैसे एक वीडियो हमारी है, इसके बाद ट्वेल्थ के बाद क्या करें उसके लिए B A, B S C, B com हर एक चीज़ पे हमने वीडियो बनाई हुई है, तो उसका भी आपको प्लेलिस्ट में जाके देखना है कि ट्वेल्थ के बाद क्या करें। बहुत सारी वीडियोज़ हैं, बीटेक के लिए भी है, बीएससी के लिए भी, बीएससी नर्सिंग के लिए भी है, बी फार्मा के लिए भी है, बीबीए के लिए भी है, बीसीए के लिए भी है और बीए के लिए भी है। तो वो सारी की सारी वीडियोस आप जरूर देख लीजिए। अपना ट्वेल्थ के बाद को क्या करना है, यूपीएससी की तैयारी के लिए क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है, वो सब चीज़ें वहाँ पे बताई हुई है, तो वो ज़रूर देखें वीडियोस, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है दोस्तों। और आपसे फिर से एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे जो रेड कलर का बटन आपको दिख रहा है उसको प्रेस कर दीजिए, इसके साथ साथ जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियोज़ हम आपको आगे भी यहाँ पर प्रोवाइड कराते रहेंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमें आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, think different by shivam के नाम से आप वहाँ पे सर्च कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज भी है, वहाँ पे भी आप think different by shivam नाम से आ, आ, सर्च कर सकते हैं। टेलीग्राम पे भी हमारा सेम नाम है, तो आप और जगह भी हमसे जुड़ सकते हैं और हमारे जो पेजेस हैं उनको लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी या क्या आपकी कोई क्वेरी है, कुछ भी आपको अगर कोई भी क्वेश्चन आपका है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिए। जो भी आपकी क्वेरी होगी उसको लेके हम नेक्स्ट वीडियो जरूर लेके आएंगे। तो सारी चीज़ें हमने आपको बता दी है कि सन्नी परीक्षा स्क्रूटनी का फॉर्म क्या होगा, कोई भी बच्चा भर सकता है जिसको भी डाउट है कि उसके नंबर कम आ रहे हैं। उसके बाद हमने बताई compartment कौन दे सकता है, इंप्रूवमेंट कौन दे सकता है और कितनी परसेंटेज पे आप सिक्योर मान सकते हैं लगभग लगभग अपने आप को, और उसके लिए भी हमने बताया है। तो आईआईटी वगैरह के लिए भी आपको देखना है कि 75% परसेंटाइल वगैरह वहाँ पे भी आता है कि उसमें आप हैं या नहीं हैं, तो वो चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने को जरूर मिलेंगी। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.